नमस्कार एंड हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर योगेंद्र और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel doctor Yogendra Bola and health tips. दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे SCABIES के बारे में, यानी कि जो रात को होने वाली खुजली की बीमारी है। दोस्तों, SCABIES एक आम बीमारी है हमारे देश में, डेवलपिंग कंट्रीज़ में काफ़ी देखी जाती है। और आज हम आपको इस वीडियो में कंप्लीट ट्रीटमेंट ऑफ SCABIES, कौन से कौन सी क्रीम्स हैं, लोशंस हैं, कौन सी टैबलेट लेनी है इस बीमारी को जड़ से ख़त्म करने के लिए, 100% इलाज के लिए क्या क्या सावधानियां करना है, कौन से कौन से प्रिकॉशंस लेने हैं, ये इन्फॉर्मेशन हम आपको इस वीडियो में देंगे। दोस्तों, जो भी दवाई लेंगे, मेडिसिन लेंगे, वो आपके डॉक्टर्स के सलाह पर लेनी है आपको, इस बात का ध्यान रखेंगे आप। दोस्तों, SCABIES इस बीमारी में एक कीड़ा होता है, उसको हम माइट बोलते हैं, SCABIES माइट। और ये जो कीड़ा हमारे स्किन के अंदर घुसकर अंडे पैदा करता है, स्किन के अंदर बरोज बनाता है और उधर एग्स देता है और फिर बॉडी एलर्जिक रिएक्शन पैदा करती है, जिससे हमें खुजली वगैरह चलती है और ये खुजली ज़्यादा रात को चलती है। तो दोस्तों, इन माइट को, इस कीड़े को मारने के लिए और कीड़े के जो अंडे हैं उसको मारने के लिए जो सबसे कारगर दवाई है वो मैं आपको बता रहा हूँ, जिसका नाम है गामा बेंजीन हेक्साक्लोराइड। ये मैंने आपको सॉल्ट का नाम बताया है, इसके जो ब्रांड नेम्स हैं वो मैं आपको बताता हूँ। जो सबसे अच्छे और सबसे आमतौर पर आसानी से आपको मिल जाएंगे वो है स्कैरैब लोशन, स्कैरैब लोशन, दूसरा है स्केबिलाइस लोशन, तीसरा है एस्कैरैब लोशन। ये मैंने ब्रांड नेम्स बताए हैं, आपको स्क्रीन पर भी देखने मिलेंगे। ये जो दवाई है ये हमको रात को लगानी है। रात को सोते समय गले के नीचे, गले के नीचे चिन से below the chin up to the toes, गले के नीचे लगाएंगे, पेट पर, उंगलियों के बीच पर, आपके जेनिटल्स पर, बटक्स पर, थाइस पर, जिधर जिधर भी फुंसियाँ हैं, इन्वॉल्व एरियाज और अनइन्वॉल्व एरियाज, यहाँ जहाँ पर बीमारी के लक्षण दिख रहे हैं वहाँ पर भी लगाना और जिधर नहीं दिख रहे हैं वहाँ पर भी लगाना, यानी कि टोटल बॉडी एप्लीकेशन होना चाहिए। वन टाइम एप्लीकेशन, यानी कि एक आप मानो कि ये लोशन की बॉटल लेके आए हैं तो इसको कोशिश करें कि एक बार में ख़त्म करना है। आप एक बार में ख़त्म करेंगे, इसका मतलब ये कि आपने सही तरीके से दवाई लगाई है। बिलो द चिन, चिन के नीचे, उंगलियों को बीच में, हाथों पर, रिस्ट पे, बटक्स पे, थाइस पे, जेनिटल्स पे, जहाँ पर आमतौर पर देखी जाती है, और टोज तक, नीचे तक लगाना है। वन टाइम एप्लीकेशन, ये आपको रात को लगाकर सो जाना है। After eight to ten hours, twelve hours सुबह उठकर गर्म पानी से नहाना है।
इसमें ध्यान ये रखेंगे कि अगर आपकी बॉडी पे कहीं पे कट है, एब्रेजन है, घाव है, कोई आपको एलर्जीज है, तो ये नहीं लगाना है, इसका ध्यान रखेंगे बस। बाकी ये सेफ दवाई है लगाने के लिए। वन टाइम एप्लीकेशन नाइट में लगाना है। मानो आपने मंडे को लगा लिया तो एक हफ्ते बाद में इसको हम नॉर्मली रिपीट करते हैं, यानी इस मंडे को लगा लिया तो सेवन डेज बाद में नेक्स्ट मंडे को वापस एक एप्लीकेशन और करना है आपको, ताकि इस बीमारी को हम जड़ से मिटा सकें। दोस्तों ये रीइन्फेस्टेशन हो जाता है, बार बार हो, होते हैं। कई पेशेंट्स हमको शिकायत करते हैं डॉक्टर साहब ठीक हो गया था फिर वापस हो गया, इसलिए एक हफ्ते बाद लगाना और ज़रूरी है इसको। दोस्तों ये जो मैंने मेडिसिन आपको बताई है gamma benzene hexachloride, brand name भी बताएं, स्क्रीन पे भी आपको दिख जाएंगे। ये नॉर्मली हम छः सात साल से छोटे बच्चों में एडवाइस नहीं करते, एडल्ट्स लोगों को, और अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो भी इसको हम मना करते हैं। प्रेगनेंसी के लिए हम दूसरी दवाई आपको बताएंगे अभी। दोस्तों जो दूसरा ऑप्शन है, एक तो हमने आपको पहले बता ही दिया, दूसरा ऑप्शन है permethrin five percent lotion and cream. Permethrin five percent lotion and cream, ये इस तरह से लोशन के रूप में आता है, क्रीम्स भी आते हैं। आजकल ये काफ़ी प्रचलन में है ये मेडिसिन भी, और इसके अंदर भी वन टाइम एप्लीकेशन ही लगता है। इस दवाई की ये खासियत है कि इसको हम प्रेगनेंसी में भी यूज़ कर सकते हैं, प्रेग्नेंट वुमेन भी सेफ़ है, छोटे बच्चों में दो महीने से ऊपर इन्फेंट्स में, तो छोटे बच्चों में, चिल्ड्रन में, एडल्ट्स में भी सेफ़ है, और प्रेग्नेंट लेडीज़, प्रेग्नेंट वुमेन में भी सेफ़ है। तो दोस्तों ये भी एक हमारे पास दूसरा ऑप्शन है परमेथ्रिन फाइव परसेंट। नॉर्मली हम पहले इसका इस्तेमाल करते हैं गामा बेंजीन हेक्साक्लोराइड का, और फिर अगर पेशेंट्स में ऐसे लगे कि वापस रिकरेंस दिख रहा है, रीइन्फेस्टेशन दिख रहा है, पूरी तरह से ठीक नहीं हुआ, तो मैं एडवाइस करता हूँ परमेथ्रिन फाइव परसेंट, यानी कि दो हफ्ते पहले हम ऊपर वाली दवाई लगाएंगे और फिर भी अगर पेशेंट में दिख रहा है कि इसको वापस कुछ फुंसिया, कुछ इचिंग साफ तरीके से नहीं गई, तो हम एडवाइस करते हैं फाइव परसेंट परमेथ्रिन। इसके जो ब्रांड नेम से वो है परमाइट क्रीम और स्कैबीमाइड पी लोशन। परमाइट क्रीम आपको स्क्रीन पर दिखेंगे। ये कैसे लगाना है, ये भी उसी तरह लगाना है जैसे हमने पहली दवाई लगाई थी, रात को गले के नीचे वन टाइम एप्लीकेशन। तो दोस्तों इसके भी कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे कि बर्निंग, स्टिंगिंग वगैरह, पर नॉर्मली ये सेफ मेडिसिन है और आपको कोई भी मेडिकल स्टोर पे इजीली अवेलेबल है। दोस्तों अभी जो SCABIES का कीड़ा है, माइट है, और उसके जो अंडे हैं जो स्किन के अंदर होते हैं, स्किन के ऊपर होते हैं, उनको मारने के लिए हमने आपको दो लोकल एप्लीकेशंस बताए हैं जो लगाने की दवाई है। अब खाने की टैबलेट है इंटरनली जो लेनी है वो है आइवरमेक्टिन ट्वेल्व एम जी टैबलेट।
आइवरमेक्टिन 12 एमजी टैबलेट ये बहुत ही आसानी से अवेलेबल है। एक एंटी पैरासाइटिक ड्रग है, यानी कि जो पेट के अंदर, हमारे शरीर के अंदर या शरीर के बाहर जो भी स्किन पर पैरासाइट्स होते हैं उनको बहुत अच्छी तरह से मारती है। ये लेने का बहुत ही आसान तरीका है। हमको इसको लेना है, कम से कम तीन टैबलेट का कोर्स है। एक तो मानो आपने फ़र्स्ट डे ले लिया, फिर अगले दिन सेकेंड डे ले लिया और फिर आठवें दिन ले लिया, एट्थ डे। यानी कि आपने मंडे को एक टैबलेट ले लिया है, फिर आप ट्यूसडे को नेक्स्ट डे वापस लेंगे और फिर एक अगले मंडे या ट्यूसडे को ले लेंगे, लगभग सात आठ दिन पश्चात। ये तीन टैबलेट्स आपको लेने हैं with full glass of water और एम्प्टी स्टमक, खाली पेट टैबलेट लेना है ताकि ये अच्छे से काम करे। यानी खाने से एक घंटा पहले और अगर खाने के पश्चात ले तो दो घंटे बाद में, before food one hour and after food two hours after food. एक एंटीपैरासिटिक ड्रग है, सेफ है, बस तीन परिस्थितियों में इसका उपयोग नहीं करना है। एक छोटे बच्चे जिनका वजन 15 किलो से कम है, children whose weight is less than 15 kgs, 15 kilo से कम है उनमें नहीं देना है। प्रेग्नेंट वुमन को नहीं देना है और ब्रेस्ट फीडिंग है, अगर लैक्टेटिंग है, माँ बच्चे को दूध पिला रही तो भी आपको नहीं देना है। तीन परिस्थितियों में नहीं देना है। अल्कोहल के साथ भी ये टैबलेट अनसेफ है। तो ये इजीली अवेलेबल है। इसका ब्रांड नेम हमने लिखा है vermact 12 M G, easily available है ब्रांड नेम, और ये आपको हमने बताया कैसे इस्तेमाल करना है। दोस्तों, रात को जैसे हमने बताया लोश, लोशन लगाकर सो गए आप, और जब सुबह उठेंगे तो आपको नहाना नहाना है गर्म पानी के साथ विद हॉट वाटर। और जो भी अपने कपड़े पहन रखे हैं रात के, अंडर गारमेंट्स हैं, बनियान है, जो कपड़े हैं, जो बेडिंग है जिस बिस्तर पर सोते हो, आपके जो भी ड्रेसेस हैं, क्लोथिंग है, आपका टॉवेल है, सबको गर्म पानी से धोना है, उनको लॉन्ड्री करना है। दोस्तों, क्योंकि ये पैरासाइट है, ये SCABIES माइट, SCABIES का कीड़ा, तो ये सिर्फ ह्यूमन शरीर पर, हमारे शरीर पर ही ज़िंदा रह सकता है। ये जब शरीर से इसकी जगह छूट जाती है तो बाहर दो से तीन दिन के अंदर ये मर जाता है कीड़ा। तो जो भी अपने कपड़े रात को पहरे हैं वो उनको बिल्कुल भी बिना साफ किए, लॉन्ड्री किए नहीं पहनना है, नहीं तो वापस इन्फेक्शन हो जाएगा। सुबह गर्म पानी से धो देना है सब कपड़ों को। आपको भी गुनगुने पानी, गर्म पानी के साथ नहाना है। और नहाने के लिए एक सोप का इस्तेमाल हम बताएंगे, टेटमोसोल सोप। दोस्तों, ये मेडिकेटेड सोप है, यानी कि एक साबुन जो दवाई के रूप में वो है टेटमोसोल सोप, इजीली अवेलेबल है। और ये इसकी ये खासियत है कि ये ट्रीटमेंट भी है, यानी जो SCABIES का माइट है, अंडे, उनको भी मारता है और प्रिवेंशन भी कर सकता है। मानो आपके घर पर आप देख रहे हैं कि किसी आपके भाई बहन, किसी परिवार में किसी को है ये इन्फेक्शन, तो हमको भी डर है कि ये फैल सकता है, इसलिए टेटमोसोल सोप से नहाना चाहिए सभी लोगों को, ताकि अगर आपको ये माइट है, कीड़ा है, वो भी ख़त्म हो जाए, और अगर नहीं हुआ है तो आप प्रिवेंशन बच भी जाएंगे इस बीमारी से।
इसलिए हमेशा टेटमोसोल सोप का सुबह इस्तेमाल कीजिए और हमने आपको बताया जो कपड़े कैसे धोने हैं, साफ़ सुथरे कपड़े पहनने हैं, इस बात का याद रखेंगे, टेटमोसोल सोप का सुबह इस्तेमाल करना है। दोस्तों, क्योंकि हमारे बॉडी के अंदर जब ये कीड़े अंडे दे देता है, कीड़े स्किन के नीचे घुस जाता है कीड़ा ये, तो बॉडी रिएक्ट करती है, एलर्जिक रिएक्शन हो जाता है, रैशेस बन जाते हैं, लाल लाल अर्टिकेरिया, खुजली, खाज खुजली चलने लग जाती है। तो उससे बचने के लिए सुबह नहाने के पश्चात, टेटमोसोल सोप से नहाने के पश्चात आप सुबह थोड़ा सा सिम्टोमेटिक रिलीफ हो, आपको अच्छा लगे, खुजली कर करके परेशान ना हो, क्योंकि सोशली भी अच्छा नहीं लगता हम बार बार खुजा रहे हैं, तो बेटनोवेट जी और पेंडम प्लस क्रीम्स, ऐसे क्रीम्स का इस्तेमाल करना है जिनमें स्टीरॉयड है, एंटीबायोटिक है, एंटी फंगल है, ये मल्टी मेडिसिन है इसके अंदर, एंटीबायोटिक, एंटीफंगल, स्टीरॉयड, तो जिनसे आपके कुछ सेकेंडरी इन्फेक्शन हुआ हो, कोई बैक्टीरिया भी आ गया हो और कुछ जो खुजली है उनमें रिलीफ मिल जाएगा। तो ये इजीली अवेलेबल है बेटनोवेट जी या पेंडम प्लस क्रीम। सुबह नहाने के पश्चात जिधर जिधर भी आपको ज़्यादा खुजली होती है बॉडी पर, उधर एप्लीकेशन कर सकते हैं। ये पाँच सात दिन आप करेंगे तो इससे आपको काफ़ी अच्छा रिलीफ हो जाएगा, खुजली से जो परेशानी वो कम हो जाएगी और मेडिकल स्टोर पे इजीली अवेलेबल है ये। दोस्तों, जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट मेडिसिन है जो हमको ओरली खानी है वो है जो SCABIES माइट की वजह से शरीर में जो खुजली होती है, कि इस बीमारी का मेन लक्षण ही खुजली है, अर्टिकेरिया है, तो खुजली को कम करने के लिए जो मेडिसिन लेनी है वो है लीवोसेट्रिजिन टैबलेट। ब्रांड नेम हमने बताया इसमें भी लीकोप, मैनकाइंड कंपनी का आता है। लीवोसेट्रिजिन फाइव एम जी टैबलेट बहुत सारी कंपनियां बनाती है, ईजीली अवेलेबल है। ये टैबलेट आपको खानी है थोड़े दिनों के लिए, सुबह शाम, मॉर्निंग में कुछ खा, हल्का नाश्ता करके फिर नाइट में आफ्टर फूड, सुबह शाम दो टाइम खानी है आपको लीवोसेट्रिजिन। इससे जो आपकी इचिंग है उसमें आपको अच्छे से राहत मिलेगी। और आखिर में हमने एक एंटीबायोटिक टैबलेट लिखा है। एंटीबायोटिक टैबलेट इसलिए लिखा है कि कई बार सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है स्किन, स्किन के अंदर, क्योंकि ये पहले से आपका इन्फेक्शन है तो बैक्टीरियाज भी जुड़ जाते हैं, फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, पस्चुल्स बन जाते हैं, छोटे-छोटे गुमड़ी फुंसियाँ बन जाती हैं, पस भरी हुई। उनको ठीक करने के लिए एक एंटीबायोटिक लेना ज़रूरी है। नॉर्मली हम ये देते हैं ऑडोक्सिल फाइव हंड्रेड एम जी, बड़े हैं, एडल्ट में है, तेरह चौदह साल का बच्चा एडल्ट है तो उसको हम फाइव हंड्रेड एम जी, और अगर छोटा बच्चा है दस साल के नीचे, सात आठ नौ दस साल का, तो two fifty M G tablet. Cefadroxil इसका सॉल्ट है, ब्रांड नेम है Odoxil five hundred M G tablets, two fifty M G tablets. ये आपको लेना है, कम से कम पाँच से सात दिन का कोर्स कीजिए ताकि जो सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन है वो ठीक हो जाए। तो दोस्तों, एक शॉर्ट में वापस बता देते हैं। लगाने के दो लोशंस हैं। पहले लगाना है आपको गामा बेंजीन हेक्साक्लोराइड, उसके ब्रांड नेम्स हमने दिए। उसके बाद भी आपको ऐसा लगे कि कुछ बाकी है, इसके दो एप्लीकेशंस होने चाहिए। एक जैसे आपने एक मंडे को लगाया, फिर अगले मंडे वापस लगाना है, तो दो बार आपको ये लगाना है। और फिर अगर बाद में आपको लगे कि अभी पूरा ठीक नहीं हुआ तो ये परमेथ्रिन फाइव परसेंट लोशन, इसको भी दो हफ्ते लगाना है, एक एक हफ्ते बाद में। फिर ये आइवरमेक्टिन टैबलेट आपको खानी है। टेटमोसोल सोप है, इससे आपको नहाना है। सुबह नहाने के पश्चात बेटनोवेट जी और पैंडम प्लस क्रीम लगानी है और टैबलेट्स हमने आपको बताई है। दोस्तों, इस वीडियो में हमने आपको SCABIES ट्रीटमेंट का कंप्लीट और सिंपल भाषा में समझाया है। साथ में आपको ये ध्यान रखना है कि आपके परिवार में आपके जो भी फैमिली मेम्बर्स हैं, फ्रेंड्स हैं या जो भी कांटेक्ट में हैं आपके दोस्त, उन सबको भी ये ट्रीटमेंट लेना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपके फैमिली मेम्बर में या कोई फ्रेंड्स में बीमारी रह जाएगी तो ये इन्फेक्शन आपको वापस हो जाएगा। साथ में कैसे कपड़े धोना है, साफ़ सफाई कैसे रखनी है, वो भी हमने बताया है। आप जो भी मेडिसिन लेंगे, आपके जो भी फैमिली डॉक्टर्स हैं उनसे डिस्कस करके आपको लेना है, सेल्फ मेडिकेट नहीं करना दोस्तों। ये बात मैं वापस आपको बता रहा हूँ। आपके कोई भी डाउट्स हो, कमेंट्स हो, वो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा, मैं उनका आंसर आपको ज़रूर दूंगा। जो भी सजेशंस है वो भी दीजिएगा। तो दोस्तों, मैं डॉक्टर योगेंद्र अब आपसे आगे लेता हूँ। नमस्कार, jai hind.